दोस्तों, तीन REIT इंडिया में लिस्टेड है, ब्रुकफील्ड, एम्बेसी और mindspace REIT. अब इन तीनों ने कैसा रिटर्न दिया है पिछले एक साल में, क्या वो एफडी को बीट कर पाए हैं या नहीं, उसके बारे में दोस्तों हम इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले REIT के बारे में बता दूँ आपको, रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट। तो दोस्तों एक तरीके से आप इनडायरेक्टली जो बड़ी-बड़ी जो कॉमर्शियल प्रॉपर्टीज हैं वहाँ पर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं। देखिए, अगर आपको कोई भी रियल एस्टेट की प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना है, एक बड़े ऑफिस में करना है, तो आपको लाखों रुपए, करोड़ों रुपए तक लगाने पड़ सकते हैं। लेकिन यहाँ पर as a share holder, as a unit holder बनकर भी आप REIT में इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर दो चीजें फायदे हैं ही, क्योंकि जैसे जैसे प्राइस बढ़ेगा, जैसे शेयर प्राइस बढ़ता है वैसे यूनिट का प्राइस बढ़ेगा, तो कैपिटल एप्रिसिएशन होगा। और बिल्कुल सेबी का रूल ही है कि क्वार्टरली distribution करना है, मतलब उनको जो भी कैश फ्लो मिलेगा, जो भी उनको पैसा मिलेगा, जो भी distribution कैश फ्लो, डिस्ट्रीब्यूटेबल जो कैश फ्लो है, उसका 90% तो मिनिमम उनको जो है पैसा वो अपने यूनिट होल्डर्स को दे ही देना है। तो एक तरीके से अगर उनके पास कैश आता रहेगा, मतलब जो भी रेंटल इनकम है, जो उनके पास dividend इनकम है, इंटरेस्ट इनकम है, वो सब आती रहेगी उनके पास, तो फिर जो यूनिट होल्डर्स हैं तो आपको भी पैसा मिलता रहेगा। तो इस पर कैसे मेरे एक्सपीरियंसेस हैं उस पर मैंने डिटेल वीडियो भी बनाया हुआ है। इस वीडियो के बाद दोस्तों आप उसको भी देख सकते हैं, वो कार्ड में मैंने अभी लिंक दी हुई है। अब brookfield reit मैं शुरुआत कर रहा हूं, अब चूँकि ये शुरुआत मैंने अल्फाबेटिकल ऑर्डर से कर रहा हूं तो ऐसा कोई प्रेफरेंस नहीं है। तो देखिए brookfield reit है, शेयर अगर प्राइस देखेंगे, यूनिट प्राइस 332 अभी जब ये मैं वीडियो बना रहा हूं, और अगर आप पिछले साल देखेंगे तो हर क्वार्टर में उन्होंने कुछ dividend या distribution दिया हुआ है। तो टोटल चारों क्वार्टर का अगर हम मिला दें तो ट्वेंटी टू रुपीज टेन पैसे पर यूनिट का distribution हो रहा है, जो कि 6.6% की ये यील्ड हो रही है। अभी आप State Bank of India, HDFC bank, ICICI bank, Axis bank, जो चार बड़ी बैंक्स हैं, उनका अगर एक साल का एफडी रेट्स देखेंगे तो 5.3 से 5.45% के बीच में है। तो ये dividend यील्ड को तो बीट कर ही रहा है। अब देखिए आईपीओ आया था, इनफैक्ट ब्रुकफील्ड का आईपीओ पिछले साल ही आया था फरवरी 2021 में 275 के प्राइस में। अगर उसको भी अगर आप ले लेते हैं तो 8% की यील्ड हो रही है, और 275 से 332 कैपिटल एप्रिसिएशन भी यहाँ पर हुआ है। लेकिन इस साल और क्लैरिटी आएगी, क्योंकि ये REIT बहुत ही नया है, किस हिसाब से यहाँ पर रिटर्न आएगा हमको नहीं पता है। अब देखिए पिछले साल फरवरी में, फरवरी 8 उस समय का जो है उसका डाटा था, तो उसके बाद से जो 50 दिन है टिल मार्च, ठीक है ना, तो उन्होंने जो मार्च क्वार्टर में कोई distribution नहीं किया था, उन्होंने क्वार्टर वन में ही किया हुआ था। तो इस साल हमको पता चलेगा कि एक्चुअली में कितना distribution आ रहा है। पिछली बार थोड़ा सा ज्यादा इसलिए भी हो सकता है क्योंकि फरवरी मार्च का जो है क्वार्टर फोर का जो जो है कुछ समय का वो distribution नहीं आया था। तो इस बार उन्होंने गाइडेंस दिया हुआ है पाँच रुपए बीस पैसे, मतलब हर क्वार्टर में पाँच रुपए दस पैसे का गाइडेंस उन्होंने दिया हुआ है। तो देखते हैं कि इस बार जब भी जुलाई अगस्त में रिजल्ट आएँगे तो ब्रुकफील्ड का ये dividend आता है कि नहीं। फिर है एम्बेसी रीट, शेयर प्राइस अभी आप देखेंगे 373 के आसपास है और पिछले पूरे financial year में, ठीक है, तो सेम पाँच रुपए कुछ छब्बीस पैसा का हिसाब से क्वार्टर फोर में था, तो सबको आप चारों को मिला लीजिए तो ट्वेंटी वन रुपीज सेवेंटी सिक्स पूरे हर क्वार्टर का अगर आप मिला लेते हैं तो पूरा जो है distribution आपको बनता है। उन्होंने हर क्वार्टर में दिया ही हुआ है distribution, hundred percent pay out भी किया हुआ है। और 373 जो अभी का प्राइस है उसमें हिसाब से आप देखेंगे तो 5.8 परसेंट की ये यील्ड बनती है। लेकिन आईपीओ आया हुआ है 2019 मार्च में 300 के भाव में आया होगा, तो इसीलिए बहुत सारे इन्वेस्टर शायद उस प्राइस में भी उन्होंने शायद खरीदा होगा, तो 7.25 परसेंट की एम्बेसी में जो रीट है उसकी वैल्यू बनती है, मतलब यील्ड बनती है दोस्तों। तो दो दो रीट हुए, तीसरा रीट है माइंड स्पेस रीट, तो उनका भी जो आईपीओ आया था तो 351 का उनका अभी का प्राइस चल रहा है और 2020 जुलाई अगस्त में के समय में आईपीओ आया था, तो उन्होंने पिछले साल माइंड स्पेस ने एटीन रुपीज फोर्टी पैसा का distribution उन्होंने किया हुआ है। और अगर अभी का जो प्राइस है 351 तो 5.2 परसेंट की यील्ड है, मतलब जो जो एक एफडी का जो ये है उससे थोड़ा सा यहाँ पर कम है। और आईपीओ का अगर आप देखेंगे 275 का प्राइस था, तो ये six six point seven percent की ये यील्ड है दोस्तों। तो ये एक ये एक चीज है। और अगर आप आईपीओ के प्राइस भी देखेंगे 275 का प्राइस था, तो कैपिटल एप्रिसिएशन भी हुआ है, तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज हो जाती है इन्वेस्टर्स के लिए कि कैपिटल एप्रिसिएशन भी एक जगह होता रहे और थोड़ा बहुत उनको as a dividend as a distribution भी आता रहे। लेकिन जैसे यूएस मार्केट है, वहाँ पर बहुत सारे REITs हैं, वहाँ पर तो जैसे कॉमर्शियल, ये सब तो कॉमर्शियल REITs है, वहाँ पर स्टोरेज के भी रीट होते हैं, यहाँ वहाँ पर घर जो रेसिडेंशियल है उनके भी रीट होते हैं, बहुत सारे रीट होते हैं। तो वहाँ पर बहुत हद तक रीट मार्केट का आइडिया है, थोड़ी सी मतलब एक्सपीरियंसेस है। लेकिन इंडिया में आप देख सकते हैं, जैसे ये 2020 में आया, एक 2021 में आया, एक 2019 में आया, तो अभी भी रीट पर इन्वेस्टर्स को एक्सपीरियंस हो रहा है। तो इसीलिए जैसे मैं एक नॉर्मल इन्वेस्टर हूं, तो क्या मैं अपने पोर्टफोलियो का दस परसेंट पंद्रह परसेंट यहाँ पर मैं मैं क्या डाल दूँगा, तो शायद आंसर है नहीं, क्योंकि ये एक तरीके से wait and watch evolving type की सिचुएशन है। हाँ, थोड़ा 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 जैसे जैसे कॉन्फिडेंस बढ़ता रहेगा, जैसे जैसे कन्विक्शन आता रहेगा, उस हिसाब से मेरे जैसा जो कंजर्वेटिव इन्वेस्टर है वो थोड़ा थोड़ा इन्वेस्ट करता रहेगा, क्योंकि लॉन्ग टर्म में यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि एफडी से ज्यादा रिटर्न जो है रीट दे पा रहे हैं, प्लस कैपिटल एप्रिसिएशन में भी यहाँ पर पोटेंशियल है। बट चूँकि बहुत ही नई चीजें, किसी भी चीज बहुत नई हो और हम सीधा इन्वेस्ट करें, तो हमने देखा था ना किस हिसाब से जो जोमेटो है या फिर बाकी की जो कंपनियाँ में किस हिसाब से कार ट्रेड में किस हिसाब से लॉस हुआ था। तो इसीलिए धीरे धीरे जाना ज़रूरी है। अभी तक एक प्रॉमिसिंग पोटेंशियल तो बिल्कुल दिखा रहे हैं रीट, लेकिन हर क्वार्टर में डेटा आते जाएँगे, चीज़ें और ज़्यादा क्लियर होती जाएगी, हमको और ज़्यादा डेटा मिलेगा और और ज़्यादा रिसर्च होता रहेगा। तो तीन रीट के बारे में बात बताई, पिछले साल तो अच्छा गया था, अब इस साल कैसा होता है उसके बारे में भी हम रिसर्च करते रहेंगे क्वार्टरली और आपको भी बताते रहेंगे। धन्यवाद आपके समय के लिए दोस्तों, थैंक यू वेरी मच, धन्यवाद।